हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो कुप वित नूरी आज मैं आपके साथ एक शर्बत के रेसिपी शेयर कर रही हूँ जिसका नाम है शर्बत-े-महबब इसे आपने अक्सर बाजार में मिलते देखा होगा पर अब से आप इसे बहुत ही आसानी से और हाईजिनिक तरीके से गर में ही बना कर इंजॉय कर सकते हैं यह बहुत ही लजीज और रिफ्रेशिंग और इंस्टेंट एनरजी शर्बत है तो चलो शुरू करते हैं बनाना आज की हमारी रेसिपी शर्बत-े-महबब मेले आदा लीट दूतर लिया था उसे गरम कर लिया थो अच्छे से अभी भी मैंने असे ठंडा कर लिया है 1 पर सबसे पहले आप दूत्र को गरम कर ले और फिर उसे रूम टैंपरचर पर आने तक थंडा कर लिए फिर अब अब इसमें डालेंगे शुगर यह मैंने चार चमश लिया है, यह हम इसमें डाल देंगे, समच्छे से मिक्स करेंगे, यह बहुत ही रिफ्रेशिंग शर्बत बनता है, बहुत ही जटपट भी बन जाता है, आप इसे अफ्तार में जरूर ट्राइ करें, या फिर कही बार से जाके आने के बाद आप इसे पीए तो इंस्टिंट एनरजी का काम करेगा, यह शकर को मैं अच्छे से इसमें डिजॉर्ब कर दूंगी, अब हम इसमें रोस सीरप अड़ करेंगे, रोस सीरप कैसे बनाते हैं, इसकी वीडियो भी मैंने आप लोगों के साथ शेर की है, अगर आपने नहीं देखी है, तो उपर आप लिए बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या फिर मेरी चैनल पर जाके देख सकते हैं, तो इसमें से दो चमज मैं इसमें आट करूंगे, हम पहले इसे अच्छे से शेक कर लेंगे, क्योंके कभी कबार नीचे यह सब बैठ जाता है, जो शकर होती है, वो नीचे बैठ चमज, दो चमज, समचे से मिक्स कर लेते हैं, अब हम इसमें डालेंगे सबसा, यह मैंने एक बड़ा चमज लिया था, और इसे पानी में भीगो के रखा था, और फिर पानी को निकाल दिया था, यह हम इसमें डालेंगे, सच्छे से मिक्स करेंगे, फिर इसमें जाएगा ये मैंने कलिंगर लिया है और इसे मैंने एकदम बारिक-बारिक चॉप कर लिया इसके सीट्स को हो सके तो डिस्काट कर ले मैंने तो इसके सीट्स पूरे निकाल लिये है ये एक कप है ये में इसमें डाल दूँगी बहुत ही मज़े का यह शर्वत बनता है तो आप लोग इसे एक बार जरूर बनाएं फाइनली हम इसमें नट्स एड़ कर देंगे यह मैंने थोड़े से बदा और पिष्टा लेके चौप कर लिया है यह में इसमें डाल रही हूँ यह रेडी हो गया है तो अब मैं इसे सविंग ग्लासेस में निकाल लेती हूँ अब हम यह शर्वत को सविंग ग्लासेस में डाल देंगे अब हम इसमें बरब डाल देंगे और थोड़ा से ड्राइफ रोड से उपर गानिश कर देंगे रेडी है हमारा शर्वत महबत बहुत ही आसान रेसिपी है तो आप लोग इसे जरूर बनाएं मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक करें शेयर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें तैंक यू मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें